तो गाईज यार आज की वीडियों में बनाने वाले हैं तो गाईज इसके लिए हमें दो बातों के ध्यान रखना है जो हारा केमिकल जो वह सब सूके हुए होने चाहिए और बहुत अच्छे है चाहिए जिससे अच्छे है मिक्स हो सुख करती है तो गाइज यार इसे बनाने के लिए हमें चाहिए पोटेशियम नाइट्रेट 75% सलफर 10% चार्पोल पावडर 15% तो गाइज इसे मिक्स करने के लिए हमने यहाँ पर एक मैटल का कंटेनल ले लिया तो चलिए इने मिक्स कर लेती है खावड़ लेती है तो गाइज हमारा विलाक पाड़र बनकर रेडी हो चुका है जबकि हमने इसमें बॉल मिल का यूज नहीं किया है इसलिए हमने इसा पूरे 30 मिनट तक से किया है जिससे इसके इंग्रीटेंट अच्छे से मिक्स हो जाएं तो चलिए अब इसे निकाल को इसे टेस्ट करके देखते हैं तो गाइस जैसे कि आपने देखा हमारे बिलाक पॉर्डर ने बहुत अच्छे सा वर्थ किया उसकी स्पीड भी काफी ज्यादा थी तो गाइस वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइ वाह क्या सीन है